indian gamers, मैं हूं आई जी, आप देख रहे हैं indian gamer चैनल, जहां हम बात करते हैं गेम्स गेम पीसीज की। तो आपको इंटरेस्ट है गेम्स गेम पीसीज में तो चैनल को सब्सक्राइब करो। आज हम बात कर रहे हैं qnap की तरफ से आने वाली उनकी nas जिसका नाम है T S two five one D. ये दो मॉडल्स में आती है, एक टू जी एक फोर जी। तो टू जी जो है वो टू जी बी वाला वर्जन है, फोर जी जो है वो फोर जी बी वाला वर्जन है। लेकिन इसमें दो स्लॉट्स आते हैं, आप इसे एट जी बी रैम तक जो है आप एक्सपेंड कर सकते हो। साथ में इसमें आपको मिलता है इंटेल सेलेरॉन डुअल कोर वाला प्रोसेसर, जो उसकी काफी अच्छी प्रोसेसिंग कर देता है, nas के लिए बहुत है। इस वीडियो में आपको यह भी बताऊंगा कि कैसे nas को आप सेटअप कर सकते हो और साथ में कैसे उसमें एक्सपेंड करके एक्सेसरीज लगा के उसे और बीस्ट बना सकते हो आप। कंप्यूटर ये, इसमें तो आप चीजें जोड़ो और ये आपका बहुत पावरफुल होता चला जाएगा जि, जिस जितनी आपको जरूरत है। साथ में एक बात याद रखो, आप फोटोज और वीडियो कलेक्शन के लिए nas बहुत इंपॉर्टेंट होती है, बहुत बढ़िया काम करती है, क्योंकि क्लाउड सर्विसेज हैं, लेकिन कई बार क्या होता है वो चार्ज करती हैं। भाई आपको स्पेस चाहिए सौ जी बी, हजार जी बी या फिर दो टी बी, तो वो आपको चार्ज करेंगी। कई बार सर्विसेज क्लोज भी हो जाती हैं। साथ में अगर जैसे आप कहते हो गूगल वगैरह की सर्विसेज हैं वो फ्री में देती हैं, लेकिन उनकी लिमिटेशन होती है, आपके फोटो जो है हाई क्वालिटी में नहीं होंगे। आजकल के कैमरास जो हैं वो बहुत हाई क्वालिटी के फोटोज ले सकते हैं, रॉ ले सकते हो आप फोटो, फिर उसका फाइल साइज बड़ा होता है, वो गूगल नहीं सपोर्ट करता, ना वीडियो में ना फोटोज में। एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन देता हुआ चल रहा हूं जो आपको qnap के NASes के साथ मिलता है। इनका एक सॉफ्टवेयर आता है QuMagie नाम से, वो ए आई पावर्ड जो है फोटो आपके सिलेक्शन के लिए है। वो आपके फोटोज को एल्बम्स में ऑर्गेनाइज कर सकता है with its powerful A I supported photo recognition software. इनका एक और सॉफ्टवेयर भी आता है जिसका नाम है QSync। उसको आप नाम से ही समझ रहे हो कि आपका एक फोल्डर होगा, वो सिंक हो जाएगा आपके कंप्यूटर पे, मोबाइल पे और टैबलेट पे, लैपटॉप पे। एक फोल्डर आपकी सारी मशीनों पर बन जाएगा और आप एक मशीन में डालोगे कोई भी चीज, वो आपके सारी मशीनों पर प्रेजेंट हो जाएगा। एक फाइल है, अगर आप चले भी जाते हो तो आप मोबाइल में अपने वो देख सकते हो, इंटरनेट के थ्रू तो देख ही सकते हो, लेकिन वो फाइल आपके मोबाइल में भी आ चुकी है क्योंकि सारे फोल्डर सिंक रहेंगे आपके। QNAP T S two five one D में H D M I भी आता है, तो आप इसे डायरेक्ट टी वी से भी कनेक्ट कर सकते हो। इसमें आपकी मूवीज वगैरह पड़ी है, फोटोज वगैरह पड़ी है, वो आपको स्ट्रीम करनी है, वो आप इंटरनेट के थ्रू तो कर ही सकते हो। आपकी nas है वो तो है ही है, साथ में H D M I से कनेक्ट कर दो तो आप हाई रेजोल्यूशन बिल्कुल बिना किसी दिक्कत के अपनी nas में बिना कोई अपग्रेड किए कि मेरे को टेन जी बी वाला ईथरनेट लगाना पड़ेगा, बिना कोई अपग्रेड किए डायरेक्ट आपकी जो nas है उससे ही वीडियो चलेंगे। मान लो सौ जी बी की आपकी मूवी है, जो हाई प्रिंट आते हैं ब्लू रे वाले, वो चलाना है, वो इंटरनेट पे चलाने में आपको दिक्कत हो जाएगी। वैसे इंटरनेट के थ्रू आपको चलाना है तो best है प्लेक्स मीडिया सर्वर बनाना अपनी nas को। प्लेक्स आप जानते हो मूवीज वगैरह के लिए होता है, टीवी सीरियल्स आप प्लेक्स में रख लो और आपके पास आपके कंप्यूटर में हो गया, आपको कोई ऑनलाइन सर्विस की जरूरत नहीं होगी, कोई आपको मतलब ये पैसे नहीं देने पड़ेंगे नेटफ्लिक्स वगैरह के, वो आपके प्लेक्स में सब कुछ है।
उससे फायदा ये होता है कि नेट पर चल जाता है। दूसरा ये है कि अगर सौ जी बी की भी फाइल है ब्लू रे वाली, वो आपको प्लेक्स के थ्रू ही चलानी है तो ट्रांसकोड कर देता है। प्लेक्स सॉफ्टवेयर जो है वो इसमें पावरफुल है कि वो ट्रांसकोड कर देता है, लेकिन उसके लिए प्रोसेसिंग चाहिए होती है। वो आपके पास प्रोसेसर है इंटेल का इसमें। और अगर आप इसे खरीद रहे हो कि मैं मूवीज वगैरह ही देखूंगा, इस nas का जो मेन काम है वो मूवीज देखने का ही है, मैं प्लेक्स यूज करूंगा या फिर इसे स्ट्रीम करूंगा विदाउट प्लेक्स यूज करूंगा, तो आप इसके लिए रिमोट भी खरीद सकते हो। qnap अपना रिमोट भी देता है। अब मैं आपको इसका फ्रंट पैनल दिखाता हूं। यहां पर आप देख सकते हो एक तो पावर बटन आपको मिलता है, साथ में एल ई डी स्टेटसेस मिलते हैं लैन के, यू एस बी के, जैसे ये लिखा हुआ है। आपको अपना ड्राइव वन और टू का स्टेटस दिखता है। ये देख रहे हो आप, दो जो है ये ये मतलब हार्ड डिस्क जो है दोनों यूज में है, दो हार्ड डिस्क लगी हुई है इसके अंदर। साथ में नीचे जो आप देख रहे हो U S B three point ओ है और नीचे सबसे है कॉपी बटन। इसमें हार्ड डिस्क इंस्टॉल करना बहुत आसान है। जो साइड कवर है उसका एक लॉक सा दे रखा है, वो स्लाइड करो आप नीचे, ये आप फ्रंट कवर निकाल लोगे, फिर इसके अंदर जो हार्ड डिस्क लगाने की जो शॉप्स हैं वो निकाल लोगे आप, उसमें हार्ड डिस्क लगा लोगे। साथ में लॉक्स मिलते हैं, ये आपको जो हार्ड डिस्क कवर है उसमें लॉक से मिलते हैं, लॉक्स निकाल लो, हार्ड डिस्क लगा दो, लॉक्स वापस लगा दो, और फिर जो पूरा आपने असेंबली करी है इसको वापस जो है अपनी qnap nas में आप लगा दो। ये हॉट स्वैपेबल है, मतलब आपको कुछ इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा सॉफ्टवेयर। अगर एक हार्ड डिस्क खराब हो जाती है या लगानी है आपको, चुपचाप निकालो, लगाओ और वापस लगा दो। अब मैं आपको दिखाता हूं कि इस QNAP T S two five one D के पीछे क्या क्या है। ये आप साइड में देख रहे हो रीसेट बटन है, ये आप देख रहे हो H D M I है, इससे आप फोर के सिक्सटी हर्ट्ज तक वीडियो निकाल सकते हो, जो कि इंटरनेट पे अगर आप चलाओगे सौ जी बी जैसी फाइल थ्रू नेटवर्क तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, तो आप H D M I use करो, डायरेक्ट टी वी में आप इसे लगा सकते हो। यहाँ पर आपको एक यू एस बी थ्री दे रखा है जिसमें कैपेबिलिटी है, अगर आप इसमें अडेप्टर लगाते हो, U S B to LAN adapter होता है, तो आप इससे फाइव जी बी तक की स्पीड निकाल सकते हो। बहुत बेहतरीन चीज़ है, अडेप्टर लगा के आप अपनी कैपेबिलिटी बढ़ा सकते हो। क्यों कैपेबिलिटी चाहिए आपको? क्योंकि ये वन जी बी वाला पोर्ट है, इससे वन जी बी की स्पीड निकलती है जो ईथरनेट पोर्ट है। साथ में आपको तीन यू एस बी मिल जाते हैं, इसमें आप अपने माउस और कीबोर्ड लगा सकते हो। आखिर ये है तो एक कंप्यूटर ही, आप इसमें चाहो तो आप डायरेक्ट यूज कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि नेटवर्क पे अटैच करके आप दूसरे कंप्यूटर से एक्सेस कर रहे हो, आप डायरेक्ट इसे भी यूज कर सकते हो। साथ में आपको ये पावर के लिए यहाँ पे जो है पॉइंट दे रखा है। साथ में आप यहाँ देख रहे हो आपको एक स्लॉट मिला हुआ है, ये स्लॉट है आपका P C I Express two X four, इसमें आप कई चीजें लगा सकते हो। साथ में ये ये आपको सेवन सेंटीमीटर का फैन मिलता है, इसमें आप पीसीआई एक्सप्रेस स्लॉट में लगा क्या सकते हो। इसमें एम डॉट टू तो आती नहीं है तो उसकी स्पीड थोड़ी सी स्लो रहेगी, प्रोसेसिंग थोड़ी सी स्लो रहेगी, लेकिन आप इसमें एम डॉट टू लगा सकते हो इस स्लॉट का यूज करके, या फिर आप इसकी nas की कैपेबिलिटी सुपर स्ट्रॉन्ग कर सकते हो टेन जी बी का नेटवर्क एक्सपेंशन कार्ड लगा के।
भयानक स्पीड हो जाएगी। मतलब अगर आपके पास इंटरनेट इतना तेज है और आपके बाकी कंप्यूटर्स इतने तेज हैं कि वो टेन जी बी का कनेक्शन संभाल सकें, तो सुपर फास्ट स्पीड आपको मिलेगी जब आप इसमें जो एक्सपेंशन कार्ड लगा लोगे टेन जी बी का। दो पोर्ट मिल जाते हैं आपको U S B three point one gen two के अगर आप एक्सपेंशन कार्ड लगाते हो। अगर आपको three point one gen two जो टेन जी बी पी एस तक की स्पीड लगाते हैं वो आपको चाहिए, जो अभी इस NAS पे नहीं है, तो आपको जो है यहाँ पर एक्सपेंशन कार्ड मिलना लगाना पड़ेगा और आपको दो पोर्ट मिल जाएंगे। मैंने इस NAS में लगा रखी है फोर टी बी की दो ड्राइव्स। ऑल्दो मैं तो ये मानूंगा बहुत कम है फोर टी बी, इसमें आपको बड़ी लगानी चाहिए। वैसे ही आपके पास दो बेज हैं और आपने सिर्फ आठ टी बी कैपेबिलिटी करी तो काफ़ी कम है, लेकिन आपका यूज़ पे डिपेंड करता है भाई, पैसे भी तो देने पड़ेंगे अगर फोर टी बी के बजाय बारह टी बी की और सोलह टी बी की हार्ड डिस्क आप खरीदने लगे। तो मैं यूज़ कर रहा हूँ सीगेट की तरफ से आने वाली आयरन वुल्फ प्रो, जो कि बकायदा NAS के लिए ही आती है। अगर आप सीगेट में लाल रंग देखते हो ना तो ये NAS के लिए ही हार्ड डिस्क आती हैं। इनका फायदा ये होता है कि लगातार ये हार्ड डिस्क चलेंगी ट्वेंटी फोर सेवन। अगर साल भर चलाते हो आप तो लगातार इनमें बिजली आती रहेगी। तो ये इसी के लिए बनी होती हैं, लगातार रीड और राइट करने के लिए। अगर आप सर्विलेंस सिस्टम सेट करते हो तो आप सोचो लगातार इस पे वीडियोस राइट हो रहे हैं और लगातार डिलीट हो रहे हैं, और आप भी चेक करते जा रहे हो या फिर इसमें से लेते हो डाटा लेते हो, तो लगातार हार्ड डिस्क चलती रहती हैं। इसके लिए best है जो डेस्कटॉप ड्राइव्स होती हैं, जैसे सीगेट की तरफ से भी आती हैं जो डेस्कटॉप ड्राइव्स होती हैं, उनकी बैराकुडा सीरीज जो है वो होती है जब कभी कभी चलता है, लेकिन आप उसको भी इस्तेमाल कर तो सकते हो। लेकिन ये बकायदा आयरन वुल्फ ये इसीलिए बनी होती है NAS सिस्टम के लिए, और आयरन वुल्फ प्रो उसके ऊपर भी एक सेक्शन होता है जो और ज्यादा क्वालिटी देती है और ज्यादा गारंटी देती है। और आपको ये NAS drive इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, आप याद रखो इसे NAS की तरह ही यूज कर रहे हो, तो ये NAS drive आपको यूज करनी है लगातार चलने के लिए, क्योंकि ये खराब हो सकती हैं। ये सबसे बड़ा रीजन है, लगातार चलने की वजह से मैकेनिकल डिवाइस है ये खराब तो होंगी ही होंगी। कब होंगी बस बात ये है। तो आप पहले से ही जो है अच्छी जो है ड्राइव्स खरीदो जो NAS के लिए ही बनी है। देखो NAS को सेटअप करना बहुत ही आसान है, वो आपने हार्ड डिस्क लगा के तैयार तो कर ही लिया है, साथ में इसके बॉक्स में ये आती है, या आपकी qnap की इंस्टॉलेशन गाइड आती है, इसको यूज कर लो। नहीं तो एक बहुत अच्छा वीडियो है qnap के यूट्यूब चैनल पे, आप उसे स्ट्रेट फॉरवर्ड यूज करो। मैं क्यों इस बात पे पुश कर रहा हूं, क्योंकि मैंने क्या किया, अपनी अकल लगा दी। जैसे मैंने पुरानी NAS जो है सेटअप करनी थी वैसे ही इसे कर लिया, मेरे को एक घंटा अपना बर्बाद करना पड़ा। जो काम था दस मिनट का, ज्यादा से ज्यादा दस मिनट का, उसके लिए एक घंटा खराब हो गया क्योंकि मैं अपनी अकल लड़ा के कर रहा था। अब NAS सेटअप चालू हो चुका है, हार्ड डिस्क में भी जगह बना चुका हूं। अब मैं जब नहीं हो पा रहा था तो मैं क्यू फाइंडर प्रो के थ्रू कर रहा था, तो फिर क्यू फाइंडर प्रो जो है ढूंढ नहीं पा रहा था, दिक्कतें आ रही थी, जैसा सेटअप चलना चाहिए वैसा नहीं चल रहा था। तो आप स्ट्रेट फॉरवर्ड शुरू से ही उस वीडियो का लिंक मैं दे दूंगा, उसको फॉलो करो, आप क्यू फाइंडर प्रो को डाउनलोड करो और उसके थ्रू अपनी NAS जो है इंस्टॉल करो। और उसके बाद बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, मतलब फिर आप क्लिक करते चले जाओ, जैसे हम विंडोज नहीं इंस्टॉल करते हैं, कोई ज्यादा दिमाग नहीं मारना पड़ता, लेकिन बस वही हवा रहता अगर कभी किया नहीं है तो। लेकिन स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ये जो पूरा प्रोसेस बनाया गया है वो बिगिनर्स के लिए ही बनाया गया है, जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना हो। उसके बाद अपनी फर्मवेयर वगैरह अपडेट कर लेना आप, वो सब अपडेट अपने आप ही हो जाएगा, वो अपने आप ही आपको qnap nas बताती जाएगी सेटअप के थ्रू कि अब अपडेट करना है फर्मवेयर, अब ये करना है, अब वो करना है, आप समझ के करते चले जाओ। साथ में आपको थोड़ी नॉलेज लेनी पड़ेगी स्टोरेज पूल की, वॉल्यूम की, वो आप कहीं से भी ले सकते हो, और वो भी नॉलेज नहीं लेनी है तो आप अपनी अकल से जो वीडियो मैं आपको बता रहा हूं वो फॉलो करके आप आराम से आगे बढ़ सकते हो। जो मैं आपको हार्ड डिस्क नहीं मैंने आपको इंस्टॉल करके दिखाई थी, आपने देखा वो बिल्कुल टूल फ्री था, लेकिन अगर आपको टू पॉइंट फाइव इंच की जो एस एस डी लगानी है उसके लिए आपको थोड़ा सा स्क्रू कसना पड़ेगा, हो वो भी जाएगी। आप इसी में जैसे मैं बता रहा था ना एम डॉट टू लगा सकते हो, जरूरी नहीं है कि आपको एम डॉट टू ही एस एस डी लगानी हो, आप साटा एस एस डी भी लगा सकते हो, हार्ड डिस्क की जगह बस वो लग जाएगी। और पीसीआई एक्सप्रेस स्लॉट भी इंस्टॉल करना बड़ा आसान है, बिल्कुल कंप्यूटर की तरह है। जैसे मैंने नहीं अभी ये फ्रंट पैनल खोला पहले तो उसके पीछे एक स्क्रू दे रखा है qnap के, वो आप खोल लो, साइड पैनल निकल जाएगा। उसके बाद जो पीसीआई एक्सपेंशन कार्ड जो भी आप एम डॉट टू वाला टेन जी बी वाला इंस्टॉल करना चाहते हो आप इंस्टॉल कर लो, बहुत ही आसान है। इनके कई और सॉफ्टवेयर भी आते हैं, जैसे बैकअप की मैं आपको बता रहा हूं एच बी एस थ्री आता है, हाइब्रिड बैकअप सिंक थ्री, बहुत बढ़िया सॉफ्टवेयर है बैकअप लेने के लिए, और कंप्रेस करके जो है वो बैकअप लेता है। उसका भी मैं आपको इंस्टॉलेशन करके दिखाऊंगा फ्यूचर वीडियोस में। Q V R pro surveillance system नाम का भी इनका एक सॉफ्टवेयर आता है जिसपे आप सर्विलेंस अपना सेट कर सकते हो। तो आठ I P cameras आप इंस्टॉल कर सकते हो इस पे, उसके ऊपर थोड़ा पे करना पड़ता है अगर आपको और कैमराज भी इंस्टॉल करने हैं। Q U S B cam two नाम का सॉफ्टवेयर इनका आता है, आप वेबकैम लगा दो इसमें nas में, तो अब ये रिकॉर्ड भी करती रहेगी, वेबकैम के थ्रू लगातार रिकॉर्ड करती रहेगी, और आपने स्टोरेज तो बढ़िया लगाई दी है तो आपके भर भर के वीडियो बनते रहेंगे। अब क्या है, यहीं पे आप देख रहे हो nas के दो दो काम शुरू हो गए हैं। nas का तो काम कर ही रही है वो, आपकी नेटवर्क अटैच स्टोरेज तो है ही, साथ में अब वो एक रिकॉर्डर भी बन गई अपने आप में। वर्चुअल जेबॉट को यूज करके आप इसकी कैपेबिलिटी बढ़ा सकते हो। जैसे आपके पास पुरानी nas है, उसका तो प्रोसेसर पुराना हो गया, अब उसकी प्रोसेसिंग पावर उतनी नहीं रही है, लेकिन nas तो है ही, उसमें तो नई हार्ड डिस्क लगाओ वो अपना काम करने लगती है। वर्चुअल जेबॉट को यूज करके आप अपनी नई nas के अंदर कनेक्ट कर दो अपनी पुरानी nas, तो आपकी जो कैपेसिटी है वो बढ़ गई। मतलब देखा आपने क्या किया, आपने स्टोरेज तो यूज कर ली पुरानी nas की, भाई उसमें बेस ज्यादा थे, मान लो आठ बे की आपके पास पुरानी nas थी, ठीक है, उसकी आपने स्टोरेज कैपेसिटी यूज कर ली, साथ में प्रोसेसिंग आपने यूज कर ली नई nas की, उसमें नया प्रोसेसर है, पावरफुल प्रोसेसर है। ऐसे ही qnap की तरफ से रेड एंक्लोजर्स भी आते हैं, जैसे एक आता है T R double zero two, वो टू वे का है, एक और आता है T R double zero four, वो फोर वे का है। ये रेड एंक्लोजर्स हैं जो कि सिर्फ कैपेसिटी बढ़ाने के लिए आते हैं। इसको भी आप अपनी नई qnap nas के साथ अटैच कर लो, आप स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ा सकते हो। जैसे कि मैं nas दिखा रहा हूं T S two five one D, ये दो वेज वाली है, तो आप इसकी कैपेसिटी बढ़ाना चाहते हो। अभी आपको जरूरत फील नहीं हो रही थी, बाद में आपको लगा कि भाई मेरे को तो कैपेसिटी बढ़ानी है, मुझे बेस और चाहिए, मैं और हार्ड डिस्क लगाऊंगा, तो आप वो रेड एंक्लोजर्स इसके साथ कनेक्ट कर सकते हो। तो ये था वीडियो जिसमें मैंने आपको दिखाया कि qnap nas कैसे इंस्टॉल करी जाती है, जो कि बहुत ईजी प्रोसेस है For beginners straight forward, बस क्यू फाइंडर प्रो की मदद के साथ चलना, आप अपनी अकल मत लड़ाना, बहुत आसान हो जाएगा। क्यू फाइंडर प्रो खुद ही ढूंढ लेगा, ठीक है, वो तो आसान है। साथ में इसमें जो सॉफ्टवेयर्स आते हैं उनके बारे में मैं आपको भविष्य में बताऊंगा कि कैसे मैं उसे यूज करता हूं। जैसे सर्विलेंस के लिए मुझे अपनी nas सेट करनी है, जो I P cameras, मेरे वेबकैम कैमराज, वायरलेस कैमराज लगे हुए हैं, उनको कैसे मैं इस nas के साथ अटैच कर दूं, क्योंकि आप जानते हो इस समय कई अच्छे वायरलेस कैमराज आ रहे हैं, लेकिन उसमें एस डी कार्ड लगाना पड़ता है। अगर चोर आया और उसने वो कैमरा ही लेके चला गया तो उसके साथ आपकी रिकॉर्डिंग भी चली गई, जो एस डी कार्ड उसके साथ था, जिसमें सबूत होते हैं आपके पास। अब इसमें क्या है, आपका जो nas है जो अंदर घर के अंदर बंद है उसमें रिकॉर्ड होते रहेंगे वीडियोस आपके वायरलेस कैमरास से। तो ये सर्वेलेंस सिस्टम पूरा मैं आपको सेटअप करके दिखाऊंगा। बैकअप सॉफ्टवेयर जो कि सबसे ज्यादा nas जो सबसे ज्यादा लोग लेते हैं वो इसीलिए लेते हैं कि एक तो अपने जो सारा डाटा है वो nas के अंदर ले सकें, क्योंकि उनके फोन में इतनी वो स्टोरेज नहीं थी या उनके लैपटॉप में इतनी स्टोरेज नहीं थी, और दूसरा बैकअप लेना कि मेरा कोई सिस्टम खराब हो जाए वो बैकअप कैसे लेते हैं, ये सारी चीजें मैं आपको फ्यूचर में करके दिखाऊंगा दूसरे किसी वीडियोज में। साथ में मैंने आपको इस वीडियो में ये भी दिखाया कि कैसे आप अपनी एक्सपेंशन कैपेबिलिटीज बढ़ा सकते हैं अपनी nas की, पीसीआई एक्सप्रेस स्लॉट को यूज करके, या फिर यूएसबी थ्री पॉइंट ओ में ही जो है आप एडेप्टर लगा दो तो आपके पास एक और लैन आ गया। साथ में आप एम डॉट टू लगाना चाहते हो, जिससे कि जो कैश होती है nas जो है फिर एम डॉट टू को डिटेक्ट करके कैश बना लेगी उसे, तो आपका और तेज हो जाएगी जो डाटा आप फैच करते हो या डालते हो वो भी बहुत तेज हो जाएगा। तो ये थी जानकारी QNAP T S two five one D की और उसके सॉफ्टवेयर का थोड़ा थोड़ा इंट्रो। Qnap nas के बारे में और जानकारी के लिए आप जो है डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। साथ में जो मैंने आपको वीडियो बताया उसका भी मैं आपको लिंक दे दूंगा, और भी कई जानकारियां होंगी वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, तो डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक कीजिएगा। साथ में nas बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आपकी नॉर्मल लाइफ में या फिर बिजनेस में बहुत हेल्प कर सकती है, इसलिए जो सीरीज है जो मैं नेसेस पे कवर कर रहा हूं कि जैसे अंतर क्या होता है टू वे वाली nas में और मैं आठ वे की nas क्यों खरीदूं, उससे क्या फायदा होगा, इन सब चीजों के बारे में, छोटी छोटी चीजों के बारे में जो आपके बिजनेस में हेल्प कर सकती हैं, नॉर्मल लाइफ में हेल्प कर सकती हैं, इनके बारे में बात करेंगे हम भविष्य के वीडियो में। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब करें। मैं हूं आई जी, आप देखते हैं indian gamer, मिलता हूं वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टाटा।